bihar की नई सरकार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। nitish kumar ये कहकर इस्तीफा देकर फिर से मुख्यमंत्री बने थे कि आरजेडी के साथ उनका सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। एनडीए में आए ये कहते हुए कि अब सब कुछ ठीक हो गया है, लेकिन खबर आ रही है कि अब नीतीश जब bjp के साथ आए हैं तो सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। यानी नीतीश के साथ सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है वाली स्थिति फिर बनी हुई है। मंत्री नए नए बनाए गए, bjp के साथ Jitan Ram Manjhi भी बुलाए गए। महत्वपूर्ण विभाग bjp के पास चले गए हैं, नीतीश के हाथ भी कुछ महत्वपूर्ण विभाग लग गए हैं, लेकिन नुकसान में तो Jitan Ram Manjhi नजर आ रहे हैं, तभी तो वो अब मुंह खोल रहे हैं तो कह रहे हैं कि हमारे साथ अन्याय हो रहा है। दो मंत्रालय की मांग अब उन्होंने कर दी है, कहा है नीतीश के इस मंत्रिमंडल में जो हमें मिला है वो काफी नहीं है, हमें तो तेजस्वी मुख्यमंत्री बना रहे थे और हम मुख्यमंत्री पद का वो ऑफर छोड़कर नीतीश के साथ इस भरोसे पर आए थे कि हमें कुछ बेहतर मिलेगा। इतना ही नहीं, मांझी ही नहीं पासवान दोनों भी नाराज हैं। नीतीश के इस नए मंत्रिमंडल विस्तार में किसको क्या मिला किसको क्या नहीं मिला, इससे मांझी और पासवान दोनों नाराज हैं। दरअसल दोनों की नाराजगी की वजह है निर्दलीय सुमित सिंह को मंत्री बनाना। अब महागठबंधन से nitish kumar ने दूरी बनाई थी तो bihar की सियासत में बड़ा उलटफेर मचा हुआ था, तब मांझी किंग मेकर बनने की स्थिति में थे, लेकिन वो तो कहने लगे कि मोदी के साथ हैं, लेकिन अब सब मोदी प्रेम सर से उतरता हुआ नजर आ रहा है मांझी के। bihar के पूर्व सीएम Jitan Ram Manjhi एनडीए से अब नाराज हैं, नहीं सुनने को मिल रही है कोई गुहार, कोई सुन नहीं रहा है Jitan Ram Manjhi की मांग। अमित शाह और नित्यानंद राय से कर चुके हैं मुलाकात, पहुंचा दी है अपनी बात, लेकिन फिर भी Jitan Ram Manjhi को वो नहीं मिल रहा है जो वो चाहते हैं। bihar की सियासत को लेकर Jitan Ram Manjhi ने एक बड़ा बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि निर्दलीय एक विधायक हैं, उसको एक मंत्रालय आप दे रहे हैं, हमारे पास चार विधायक हैं तो हमें दो मंत्रालय जरूर मिलने चाहिए। अगर एक और मंत्रालय नहीं मिलता है तो यह अन्याय होगा।
उन्होंने कैबिनेट के विस्तार पर बयान देते हुए कहा कि महागठबंधन की तरफ से तो सीएम पद का ऑफर था, हम गए नहीं। Jitan Ram Manjhi का कहना है कि मगध क्षेत्र से एक पिछड़ी जाति का मंत्री बनाया गया है तो एक सवर्ण जाति का भी मंत्री होना चाहिए। Jitan Ram Manjhi ने कहा कि हमारी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और विधायक अनिल कुमार को मंत्री बनवाना चाहता हूं। वो चार बार से विधायक हैं, मंत्री रह चुके हैं। मांग है कि मगध क्षेत्र से उनकी पार्टी का सामाजिक आधार मजबूत हो जाएगा अगर एक और मंत्री बना दिया गया। खबर तो यह भी है कि सुमित सिंह को मंत्री बनाने से चिराग पासवान भी नाराज हैं। नीतीश ने 2020 में सुमित सिंह को सिर्फ इसलिए मंत्री बनाया था कि वो चिराग पासवान को उनके संसदीय क्षेत्र जमुई में घेरें, लेकिन पर्याप्त बहुमत होने के बाद भी 2024 में भी सुमित सिंह को मंत्री उन्होंने फिर से बनाया और मैसेज साफ किया कि nitish kumar चिराग पासवान को निपटाने की रणनीति पर अलग से काम कर रहे हैं। इस रणनीति से वो हटे नहीं हैं। आरजेडी से उनका नाता टूट गया है, लेकिन चिराग पासवान को सियासी तौर पर निपटाने की रणनीति पर वो जुटे हुए हैं। ऐसे में चिराग पासवान भी नाराज हैं, Jitan Ram Manjhi भी नाराज हैं। अब देखना है कि इन दो नाराज घटक दलों के साथ कब तक nitish kumar एडजस्ट कर पाते हैं और कब वो ये कहेंगे कि यहां सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, इसलिए मैं यू टर्न ले रहा हूं।